हेलो फ्रेंड्स, आज हम देख रहे हैं कि अगर हमें drupal eight में कोई custom module के थ्रू नोड बनाना है, मतलब ड्रूपल में हम जो कंटेंट टाइप यूज़ करके और जो नोड बनाते हैं उन नोड को अगर हमें प्रोग्रामेटिकली बनाना है तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं। देखो, अगर हमें नोड को प्रोग्रामेटिकली बनाना है तो जो मैंने यहाँ पर एक custom module बनाया और उस मॉड्यूल का यूज़ करके हम नोड बनाएंगे। तो जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है मॉड्यूल का, तो मॉड्यूल बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक info dot Y M L file बनाई। ठीक है, ये जो फाइल है वो कौन सी है हमारी info dot Y M L file. ये मॉड्यूल फोल्डर के अंदर मैंने कस्टम नोड करके एक फोल्डर बनाया। इस फोल्डर के अंदर हम एक फाइल बनाएंगे जो फाइल होगी custom node info file, info dot Y M L file. जो फाइल आ, मैंने अभी नोटपैड पे ओपन कर रखी थी वो info dot Y M L file हो गई, राइट। उसके बाद में हमारा एक राउटिंग फाइल बनेगी, जो कि राउटिंग फाइल बनाते हैं हम लोग मॉड्यूल को फाइल से कंटेंट को कनेक्ट करने के लिए, राइट। तो ये राउटिंग फाइल है। राउटिंग फाइल में हम बेसिकली जो काम ड्रुपल सेवन में हुक मेनू से होता था वो drupal eight में वही काम राउटिंग फाइल के थ्रू होता है। तो हमने राउटिंग फाइल बनाई है। राउटिंग फाइल में हमने यहाँ पर ये पाथ मेंशन कर दिया, ये पाथ हो गया हमारा। और यहाँ पर कंट्रोलर, और कंट्रोलर के अंदर कंट्रोलर के अंदर हमें वो क्लास का नाम देना होगा जहाँ पर फंक्शन डिफाइंड है, जहाँ पर वो कंट्रोलर हमने बनाया है। ठीक है, उसके बाद में ये टाइटल मैंने यहाँ पर दे दिया है और टाइटल के बाद में ये हमारी रिक्वायरमेंट हो गई। रिक्वायरमेंट में ये परमिशन जो है कंटेंट एक्सेस की, वो परमिशन हो गई। ठीक है, अब मैंने क्या किया, यहाँ पे ये कोड लिखा है। ये जो बेसिकली ये कोड है ये कस्टम नोड क्रिएशन के अंदर है, तो है ना, कस्टम नोड क्रिएशन के अंदर ये दो नेम स्पेस हमको ऐड करना होंगे। ये नेम स्पेस जो है वो हमारा नेम स्पेस ड्रुपल के नोड कंट्रोलर को ऐड करने के लिए, और ये नेम स्पेस जो है वो हमारा ड्रुपल के कंट्रोलर ड्रुपल का जो कंट्रोलर कंट्रोलर बेस है उसके लिए। तो यहाँ तक का ये जो स्ट्रक्चर था ये तो कॉमन था। अब उसके बाद में नोड को बनाने के लिए कस्टम प्रोग्रामेटिकली नोड क्रिएट करने के लिए हमको क्या करना होगा, यहाँ पर ये यूज़ करना पड़ेगा नेम स्पेस ड्रुपल का। तो हमने यहाँ पर ये नेम स्पेस ड्रुपल का कर लिया यूज़। उसके बाद में ये मैंने एक क्लास बनाई, इस क्लास के अंदर ये फंक्शन बनाया और इस फंक्शन के अंदर इस फंक्शन के अंदर मैंने यहाँ पे नोड क्लास से क्लास का नेम और क्रिएट एक बेसिकली फंक्शन है और इसके अंदर टाइप आर्टिकल और ये नोड टाइटल ये पूरा कोड लिखने के बाद में जब मैं इस कोड को रन करूँगा तो एक नोड बन जाएगा, राइट। अभी ये कस्टम नोड है, कस्टम नोड है। मैं यहाँ पे हाँ टाइटल चेंज कर देता हूँ, राइट। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टेस्ट, है ना। तो मैंने यहाँ पे टाइटल टेस्ट कर दिया, टेस्ट नोड, सॉरी यहाँ पर मैंने टाइटल टेस्ट नोड कर दिया। और टेस्ट नोड के बाद में मैं इसको रन करता हूँ। ये रन करने के बाद में मुझे यहाँ पे राउटिंग फाइल के अंदर आ, ये पाथ है मेरा नोड क्रिएशन, राइट। तो मैं नोड क्रिएशन लिखता हूँ यहाँ पे, राइट। ये आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये मैंने यहाँ पे नोड क्रिएशन लिख दिया, ठीक है। तो ये नोड चलेगा और एक नोड आईडी जनरेट हो जाएगी। ये देखिए नोड आईडी सेव, ये जो मैसेज है ये मैसेज मेरा सेम मैसेज इस में है। ये देखिए ये मेरा मैसेज हो गया नोड आईडी विथ this. तो इस नोड आईडी से ये क्रिएट हो गया नोड आईडी। अब मुझे क्या करना है, कंटेंट में जाके चेक करना है कि ये नोड बना है या नहीं बना है। तो मैं कंटेंट में जाऊंगा, राइट। तो ये मैं कंटेंट के अंदर हूँ और कंटेंट के अंदर ये देखिए नोड टेस्ट ये बन चुका है। तो इस तरीके से प्रोग्रामेटिकली हम कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं drupal eight में।